Hello guys, welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सपेक्टेड CUTOFF की, मतलब कितने जाने के चांसेस है। जैसे कि दो दिन जो है एग्जाम हो चुका है RRB CLERK PRELIMS का, अब 26 को बचा है। सो वो लेवल भी जो है वो इजी टू मॉडरेट ही रहेगा, ज़्यादा टफ नहीं होने वाला है वो लेवल, ठीक है, एग्जाम का। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे एक्सपेक्टेड CUTOFF की on the basis of vacancies, मतलब वैकेंसीज कितनी थी और मतलब लेवल क्या था एग्जाम का, उसी बेसिस पे जो है वो CUTOFF प्रिडिक्ट की जा सकती है, ठीक है। सो हम स्टार्ट करते हैं। अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें सो ये जो है ये टू, ये 2019 की है और ये 2020 की वैकेंसीज है, ठीक है। अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की, 2019 में 273 वैकेंसीज थी और लेकिन 2020 में ये वैकेंसीज जो है ये डिक्रीज़ हो गई हैं। सो इसकी CUTOFF जो है वो कितनी जा सकती है? सो अगर हम बात करें तो ये 71 से 75 जो है CUTOFF जाने के चांसेस है आंध्र प्रदेश की, क्योंकि वैकेंसी जो है वो काफ़ी मतलब डिक्रीज़ हो गई हैं। अगर गुजरात की बात करें तो 450 वैकेंसी थी 2019 में और 2020 में ये वैकेंसी हो गई 247। सो ये भी जो है मतलब वेके मतलब जो इसकी CUTOFF है ये भी ज़्यादा जाने के चांसेस है। सो ये मैक्स टू मैक्स 70 तक जा सकता है गुजरात का CUTOFF, ठीक है। सो अगर असम की बात करें तो ये जो वैकेंसीज़ है असम में, असम में जो वैकेंसीज़ है बढ़ चुकी है, मतलब 30 वैकेंसीज़ बढ़ चुकी है। सो ये CUTOFF जो है ज़्यादा से ज़्यादा 64 से 68, मतलब इसी 68 तक ये जा सकता है, ठीक है। और बिहार में जो है, बिहार में वैकेंसीज काफ़ी डिक्रीज़ हुई हैं। तो ये CUTOFF जो है 77 तक जाने के चांसेस है, 74 से 77 तक, ठीक है। सो छत्तीसगढ़ की देखें तो काफ़ी वैकेंसीज इंक्रीज़ हो चुके हैं, पहले 75.50 था, सो ये जाने के चांसेस है 70 से 72 तक, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा ये। अगर हरियाणा की बात करें तो पहले थी 100 वैकेंसीज और अब हो गई है 103, ठीक है। सो इसमें ज़्यादा कोई CUTOFF पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये 76 से 77 तक ही जा सकती है, ठीक है। खाली 3 वैकेंसीज जो है वो इंक्रीज़ हुई है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो ये वैकेंसीज जो है डिक्रीज़ हो चुकी है और CUTOFF 71 था, सो इस बार 71 से 75 तक जाने के चांसेस हैं, ठीक है। और मध्य प्रदेश की बात करें सो वैकेंसीज इसमें भी इंक्रीज़ हो चुकी हैं, लेकिन 40 वैकेंसीज ही इंक्रीज़ हुई है। सो इसकी CUTOFF जो है ये जा सकती है 72 तक, ठीक है। मैक्स टू मैक्स 72 जाएगी, इससे ज़्यादा तो नहीं जाएगी, ठीक है। और महाराष्ट्र की बात करें 209 थी और ये मतलब 190 हो चुके हैं 2020 में, और इसकी जो CUTOFF थी 69.25 थी, तो ये भी 72 तक जा सकती है CUTOFF इसकी, ठीक है। अगर हम बात करें उड़ीसा की, सो इसमें काफ़ी डिक्रीज़ हो गई है वैकेंसी, सो ये 77 तक जाने के चांसेस हैं इसकी CUTOFF। और पंजाब की बात करें सो 72 थी और अब मतलब इंक्रीज़ हो चुकी है वैकेंसी, सो 77 थी। सो ये CUTOFF जो है ये इतना भी जा सकता है, मतलब इक्वल हो सकता है 77.50 से लेकर 78 तक। अब 79 80 तो नहीं जाएगा CUTOFF, मतलब इतना बिल्कुल इक्वल तो नहीं जा सकता ना। राजस्थान की बात करें 239 थी और अब 313 हो चुके हैं, सो वैकेंसी इंक्रीज़ हो चुकी है। सो ये CUTOFF जा सकता है 72 से लेकर 75 तक, ठीक है, तमिलनाडु की बात करें 170 थी वैकेंसी 2019 में और टू ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें तो 260 हो गई है और इसकी कट ऑफ जो है वो 68 थी तमिलनाडु की। सो ये 65 से 68 तक ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो वैकेंसी काफ़ी इंक्रीज़ हो चुकी है, सो इसकी जो कट ऑफ है ये 68 से 72 तक के ही बीच में रहेगी। ठीक है, उत्तराखंड की बात करें तो 9 थी पहले और 8 हो चुकी है, मतलब एक कमी हो गई है वैकेंसी। सो इसकी कट ऑफ जो है ये 77 तक ही जाएगी। ठीक है, 77 78। और वेस्ट बंगाल की बात करें तो 122 थी और अब 133 हो चुकी है, मतलब वैकेंसी इंक्रीज़ हो चुकी है। सो इसकी कट ऑफ मतलब इक्वल भी जा सकती है 74.75 के इक्वल और या फिर 75 76 इतना ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जा सकता। ठीक है, तो ये कुछ एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी, कितना जाने के चांसेस है। बस एक बार थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी इंटरफेस को लेकर, लेकिन काफ़ी बच्चे उसके अच्छे से प्रैक्टिस करके गए थे क्योंकि मॉक टेस्ट अवेलेबल थे उसी इंटरफेस में। सो मुझे नहीं लगता कि काफ़ी लोगों को इस चीज़ की दिक्कत हुई होगी और काफ़ी लोगों ने काफ़ी अच्छा अटैम्प्ट किया है, किसी ने सेवेंटी सेवन अटैम्प्ट भी किया है, किसी ने सेवेंटी एट भी किया है, सो काफ़ी अच्छे अटैम्प्ट रहे हैं। अगर आपके अटैम्प्ट भी सेवेंटी फाइव तक रहे हैं, एक्यूरेसी बहुत अच्छी है हंड्रेड परसेंट, सो डेफिनेटली आपका क्रैक हो जाएगा एग्जाम, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स आपको मिल जाएंगे। सो इसलिए टेंशन लेने की बात कुछ नहीं है, बस आप मेंस का प्रिपेयर कीजिए। अगर आपके सेवेंटीज़ में मतलब अच्छे अटैम्प्ट हैं, मतलब सेवेंटीज़ में आपने अटैम्प्ट किए हैं और आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, सो डेफिनेटली नॉर्मलाइजेशन में आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि कोई शिफ्ट होती है थोड़ी सी मॉडरेट होती है अगर हम प्रीवियस शिफ्ट से बात करें, सो इसलिए। ठीक है, सो नॉर्मलाइजेशन में आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे, कम से कम तीन चार मार्क्स तो बढ़ ही जाते हैं। सो गाइज आप प्रिपेयर कीजिए और कंप्यूटर को अच्छे से पढ़िए, क्योंकि यही दो सब्जेक्ट है, computer and general awareness. So general awareness के लिए तो हमारा चैनल है ही, वहाँ से आप कर सकते हैं। और कंप्यूटर के लिए मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ पे डेली वीडियोज़ आएंगी कंप्यूटर की, सो आप वहाँ से कर लीजिएगा। सो इससे आपका कंप्यूटर भी साथ के साथ प्रिपेयर होता चला जाएगा। सो गाइज अच्छे से पढ़िए और मतलब जिसका भी ट्वेंटी सिक्स को एग्जाम है, सो ऑल द बेस्ट, अच्छे से दीजिएगा। और थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.
And press the bell icon. Never miss an update.